के नंबर्स आएंगे कल, यानी उससे पहले अच्छी खासी एक वॉलेटाइल मूव रह सकती है। इनफैक्ट एक डायरेक्शन मिल सकती है IT Stocks को जहां से जिनमें लास्ट वीक ही मोमेंटम शुरू हो गया था। कोई IT stock यहां पर रडार पर रखना चाहिए क्या आयुष? आदित्य,
अ, देखिए IT Stocks में मुझे TCS का पैटर्न्स अच्छे लग रहे हैं, बट थोड़ा नजरिया लंबा रखना पड़ेगा क्योंकि सेकेंड हाफ ऑफ दिसंबर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भरा हो सकता है। बट अगर दो महीने का नजरिया बनाए तो मुझे लगता है कि TCS बाय कर सकते हैं थ्री एट फाइव सिक्स में। स्टॉप लॉस रहेगा थ्री सेवन डबल जीरो और टारगेट रहेगा चार हजार एक सौ।
would like to congratulate Kapil also. Kapil ने आई थिंक टू वीक्स पहले हमारे शो पर ही बताया था कि IT sector जो है वो कहीं ना कहीं एक ब्रेकआउट दे रहा है पूरा सेक्टर ही, और उसके बाद हमने चाल आते हुए देखी भी थी। कपिल, IT को, को stock in view of Accenture के नंबर्स आने हैं, कुछ भी आ सकता है, वी डोंट नो, बट फिर भी जहां आपको स्ट्रेंथ अच्छी दिखती हो, बीटीएसटी ट्रेड दिख रहा हो जो
बीटीएसटी मीन्स बेसिकली पिछले दो या तीन दिन में कोई किसी भी इंडेक्स का सात से आठ परसेंट बढ़ना वो काफी ब- बड़ा मूव होता है एज अ इंडेक्स स्पेसिफिक। तो मुझे लग रहा है कि जो ब्लू चिप्स कंपनी चले हुए हैं तो थोड़ा सा राउंड ऑफ प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, लेकिन हमारा अगर नजरिया काफी बड़ा होता है तो जो भी कुछ बीच में इंटरमीडिएट डिक्लाइनिंग मोमेंटम आती है तो मैं मानता हूं कि यहाँ पे बाई की अपॉर्चुनिटी देखने मिल रही है। और मैं और यहाँ पे इन्फोसिस पे थोड़ा सा एम्फेसाइज करने जाऊंगा क्योंकि 20 साल के हम, हमने एक डेटा एनालिसिस किया था तो 20 साल में इसके जब भी आरएसआई ओवरसोल्ड में आ गई है तो हमने एक रोबस्ट रिटर्न यहाँ पे देखने मिले हुए हैं। तो डिप्स जहाँ पे आती है तो इन्फोसिस है, TCS है, एचसीएल टेक है, ये तीन प्रमुख नाम है जहाँ पे हम एक्शन कर सकते हैं।
निफ्टी IT के वैल्यूएशन भी हमें दिखा रहे हैं, जो सेवन इयर्स का एवरेज है उस को आप देखें 20.9 और उस इस वक्त 12 मंथ फॉरवर्ड भी उससे ऊपर चल रहा है। हालांकि बहुत पिटे हुए बॉटम आउट हो चुके हैं स्टॉक्स, इनमें कई तरह की बात है, लेकिन अभी फिलहाल एक सेट ऑफ प्रॉफिट बुकिंग अगर आपको आती दिखती है तो लार्ज कैप IT जिसमें कुछ स्टॉक्स हमारे Experts भी इंडिकेट कर रहे हैं, आप उन्हें बाय जरूर कर सकते हैं। और देखा जाए तो अभी इनमें काफ़ी गैप दिखता है। ऑल टाइम हाई से आप विप्रो जैसे स्टॉक्स को देखें पैंसठ परसेंट दूर है। एम्फोसिस मिड कैप IT में तो चला ही नहीं, मिड कैप IT के कई सारे स्टॉक्स चले, लेकिन एज कंपेरेटिवली रिलेटिवली वहां पर काफ़ी सारी मूव आनी बाकी है। इन्फोसिस जैसे स्टॉक्स में चौबीस परसेंट तक की मूव आनी बाकी है। ऑल टाइम हाई से अभी भी बीस बाईस परसेंट नीचे चल रहे हैं, तो इस स्पेस पर एक नज़र तो बनाकर रखनी चाहिए। लेकिन आज ओवरऑल बाजार में थोड़ा सा कंसोलिडेशन का ट्रेंड जरूर दिख रहा है।